नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे विशेष कार्यक्रम कालचक्र में और मैं हूं आपके साथ आरजू दुबे। आपके दिन भर के हाल के बारे में समझेंगे कि आज का दिन आपका कैसा जाने वाला है Acharya Himanshu Upmanyu जी के माध्यम से, जो कि इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आपकी राशियों के हाल बताने के लिए। तो चलिए मिलके स्वागत करते हैं Acharya Himanshu Upmanyu जी का। राधे राधे आचार्य जी।
राधे राधे। आप सभी को विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं। लोकाभिरामम रणरंगधीरम राजीवनेत्रम रघुवंशनाथम कारुण्यरूपम करुणाकरम तं श्रीरामचंद्रम शरणं प्रपद्ये।
जी आचार्य जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं आज की tithi, नक्षत्र, साथ ही आप हमारे दर्शकों को आज के rahu kaal और गुलिक काल के समय के बारे में बताएं।
जी, आज दिनांक है 5 अक्टूबर सन 2022, दिन है बुधवार का, और जैसा कि मैं बता चुका हूं आज पावन दशमी tithi है, जब असत्य पर सत्य की और पाप पर पुण्य की विजय का दिन है यह। और आज श्रवण नक्षत्र है जो नौ बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाला है रात्रि काल में। और आज का rahu kaal है बारह बजकर सात मिनट से एक बजकर अड़तीस मिनट के मध्य, और आज का गुलिक काल है दस बजकर चालीस मिनट से बारह बजकर आठ मिनट तक मध्यान्ह काल में। और आज भगवान चंद्रमा मकर राशि में विचरण करने वाले हैं।
बिल्कुल, तो आचार्य जी सीधा राशिफल की तरफ चलते हैं और 12 राशियों के हाल के बारे में अब हम समझ लेते हैं।
जी, आज जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, आरंभ करते हैं हम लोग प्राय की तरह ही मेष राशि के जातकों से।
जी
तो मेष राशि के जातकों के लिए आज के दिन विजयदशमी के दिन पर इनको विजय की प्राप्ति होने वाली है। जो भी ये चाहते हैं उस कार्य को संपादित कर लें, इनका वह कार्य बन जाएगा। लेकिन एक बात बता दूं, आपके मन में अगर हार की स्थिति है, आपको मन से डर लग रहा है, तो उस डर को निकाल दीजिए, उसका कोई कारण नहीं है आपके मन में या आपके जीवन में, क्योंकि सफलता आज के दिन आपको ही मिलेगी, लेकिन प्रयास जरूर करना पड़ेगा आपको। अब अगर बात कर लें हमारी अगली राशि वृष के बारे में, तो वृषभ राशि के जातकों के लिए मैं आज का दिन बता दूं कैसा है। आज के दिन आपकी राशि के जो जातक हैं शारीरिक परिस्थिति से परेशान हैं, कहीं ना कहीं उनके जीवन में कोई शारीरिक स्थिति है जो बार-बार उन्हें कष्ट दे रही है। वर्तमान में पिछले काफी समय से आपको कोई ना कोई मानसिक तौर पर समस्या है जिसके कारण आप परेशान रह रहे हैं। तो आपको चाहिए कि भगवान रामचंद्र के चरणों का स्मरण करें, राम रक्षा कवच का पाठ कर लें, भगवान रामचंद्र का स्मरण कर लें, निश्चित ही कष्ट से आप बाहर आ जाएंगे। अब बात कर ली जाए मिथुन के बारे में, तो मिथुन राशि के जो जातक हैं, मैं बता दूं कि आप अगर सावधान हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर सावधान नहीं है तो आपके साथ कोई अप्रिय घटना घटित हो जाए इसके लिए आप किसी अन्य व्यक्ति को दोष नहीं देंगे, क्योंकि आज के दिन आपके साथ कोई अप्रिय घटना घटित होने के योग मुझे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब बात मतलब जैसा कि हम देख पा रहे हैं मिथुन राशि के जातकों के बारे में, तो उनको चाहिए कि उन्हें सावधानी आज के दिन निश्चित ही रखनी ही होगी।
बिल्कुल, इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं आचार्य जी और बात कर लेते हैं कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों के बारे में।
जी, कर्क राशि के जो जातक हैं आज के दिन बड़ा सुख है उनके जीवन में, और उस सुख का कारण है उनकी आत्ममुग्धता। वह अपने आप में इतना खो चुके हैं कि उन्हें संसार दिख ही नहीं रहा है। इसी कारण से उनको बहुत सारा सुख भी प्राप्त हो रहा है। हाँ, दूसरा सुख यह है कि उन्हें पुस्तकें बड़ी अच्छी लग रही हैं और इन्हीं पुस्तकों में वो खोए खोए से इस समय रह रहे हैं। अच्छी बात है, ज्ञान अर्जन करना इस संसार में सबसे अधिक आवश्यक कार्य है। जब तक ज्ञान नहीं होगा तब तक इस संसार में कुछ भी प्राप्त नहीं हो सकता है। तो आप जरूर ज्ञान पाएं, लेकिन इतने ज्ञान में ना खो जाएं कि आपको इस संसार के मूल का आभास ही ना हो। अब बात कर ली जाए सिंह के बारे में, तो इस राशि के जो जातक हैं आज के दिन उनको शारीरिक सुख प्राप्त होने वाला है। जो उनकी शारीरिक समस्या है उससे वह निदान पाने वाले हैं, लेकिन मन में आलस बहुत है। आज के दिन उनका मन कह रहा है कि यहीं लेटे रहो, कहीं जाकर करना ही क्या है, क्योंकि यह स्थिति तो अच्छी नहीं लग रही है मुझे, लेकिन बन तो यही रही है। शारीरिक सुख के लिए आज के दिन आप अपने कार्यों को आने वाले दिन में टाल सकते हैं। तो आपको चाहिए ऐसा ना करें, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब। तो इस प्रकार से अपने कार्यों को आपको आज ही के दिन कर लेना चाहिए, क्योंकि कहा गया है पल में परलय होएगी बहुरी करोगो कब। तो फिर कब आप उन कार्यों को संपादित करेंगे, इसीलिए आज के दिन निश्चित ही अपने कार्य आपको पूरे कर लेने चाहिए। अब बात कर लें अगर कन्या राशि के जातकों के बारे में, तो कन्या राशि के जातकों का स्वास्थ्य तो अच्छा नहीं है, लेकिन मन में बड़े जो है विचार आ रहे हैं आज उनके। बड़ा जो है मन उनका विचारों से भरा हुआ है और किसी एक विचार पे स्थिर भी नहीं हो रहा है उनका मन। ऐसे विचार आ रहे हैं, ये भी कर लें वो भी कर लें, शरीर साथ नहीं दे रहा है, लेकिन करना वो आज के दिन ही सब कुछ चाहते हैं। और अगर किसी कार्य में असफल हो रहे हैं तो क्रोध भी दूसरों पर ही कर रहे हैं। अरे ऐसा मत करिए आप लोग, क्योंकि ये स्थिति आपके लिए अच्छी नहीं है। तो आपको बड़ी ही सावधानी से और शांति से दिन को व्यतीत कर लेना है और रोग के लिए किसी अच्छे चिकित्सक से सलाह कर लेनी है।
आचार्य जी बात कर लेते हैं तुला, वृश्चिक और धनु राशि वालों के बारे में कि इनके दिन में आज क्या खास होने वाला है।
जी, तुला राशि के जो जातक हैं मैं उनके लिए बता दूं, आज के दिन मन में उनके डर है। मन में डर के कारण उनको बड़े नुकसान हो रहे हैं। उनके रोजगार में उनको दिक्कत हो रही है। कहीं निवेश करना चाहते हैं तो डर रहे हैं कि निवेश करने से कहीं नुकसान तो नहीं हो जाएगा। तो मैं बता दूं, निवेश करने से आपको नुकसान नहीं होगा।
आपको नुकसान होगा आपके अंदर उत्पन्न हो रहे भय से, क्योंकि आपका भय ही आपके लिए कष्ट का कारण है, दूसरा कोई कष्ट नहीं है। आपको सुख भी पर्याप्त मिलेगा और निवेश करने पर लाभ भी पर्याप्त ही प्राप्त हो जाएगा। अब बात कर ली जाए अगर अगली राशि वृश्चिक के बारे में, तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए मैं जो कहना चाह रहा हूं वह यह है कि आज के दिन आपकी राशि के जातक जो कार्य करना चाहते हैं, अगर सामाजिक तौर पर वो को, कोई कार्य करना चाहते हैं, किसी की सेवा करना चाहते हैं या कहीं कोई ऐसा आयोजन करना चाहते हैं जिससे उनकी सामाजिक स्थिति बेहतर हो जाए, तो निश्चित ही आप ऐसा कर लीजिए, क्योंकि आज का दिन आपकी उस परिस्थिति को और सबल बनाता है और मजबूती से उस स्थिति को प्रेजेंट कर रहा है संसार के सामने। तो आज के दिन आपको सामाजिक कार्य करने से पीछे नहीं हटना चाहिए, इससे निश्चित ही आने वाले समय में आपको लाभ प्राप्त हो जाएगा। अब बात कर ली जाए अगर धनुराशि के जातकों के बारे में, तो धनुराशि के जो जातक हैं आज के दिन उनको कई प्रकार के लाभ प्राप्त होने वाले हैं, लेकिन उन लाभों में धन नहीं है। धन निश्चित ही उनके लिए नुकसान का कारण है। उनको शारीरिक और मानसिक लाभ तो हो सकता है, लेकिन आर्थिक नुकसान आज के दिन उनकी राशि के जातकों का इंतजार कर रहा है। एक गलत निर्णय आपका और आपके व्यापार में आपको घाटा हो जाए, ऐसी परिस्थितियां मुझे बनती हुई दिखाई दे रही हैं। मतलब जो है मैं जैसा कि देख पा रहा हूं, धनुराशि के जातकों के लिए दिन ठीक तो नहीं लग रहा है मुझे।
बिल्कुल आचार्य जी, आखिरी तीन राशियों के बारे में बात कर लेते हैं, मकर, कुंभ और मीन।
जी, मकर राशि के जातकों का आज के दिन भाग्य बहुत अच्छा साथ दे रहा है। वह जो कर रहे हैं उसमें आगे बढ़ते जाएंगे, इसमें मुझे संदेह नहीं है। भाग्य का भरोसा आज के दिन आपकी राशि के जातकों को ऐसा रहने वाला है कि आपका हर कार्य पूरा हो जाएगा, लेकिन प्रयास करने में अगर आप चूक करते हैं तो भाग्य भी आपका साथ नहीं देगा, क्योंकि आप जो है शनि की राशि के जो है जातक हैं, शनि की राशि है मकर राशि, और शनिदेव न्याय के देवता होकर के आपकी राशि पर ही विचरण कर रहे हैं। तो मैं बता दूं, यह समय ऐसा है कि बिना मेहनत के आपको अगर कुछ हासिल हो गया तो वो आपके लिए कष्ट का कारण बन जाएगा, क्योंकि शनिदेव अपने लोगों को या अपनी राशि के जातकों को बिना मेहनत के कुछ भी नहीं देते हैं। प्रयास करिए, भाग्य आपका साथ दे देगा और आप निश्चित ही आगे बढ़ जाएंगे। अब बात कर ली जाए अगर शनिदेव की ही दूसरी राशि कुंभ के बारे में, तो कुंभ राशि के जातकों को आज के दिन धन का खर्च करना होगा। किस लिए? आप अपने लिए कुछ खरीदना चाहते हैं, कुछ शॉपिंग करना चाहते हैं, इसलिए आपको धन का खर्च करना होगा। अगर आप गैजेट्स खरीदना चाहते हैं तो आप खरीद लें, क्योंकि आज का दिन आपके लिए गैजेट्स के खरीदारी करने के हेतु बहुत अच्छा है। आज के दिन आप भले ही धन का खर्च कर देंगे, लेकिन वह सामग्री व संसाधन आपके लिए जीवन में कई प्रकार की अच्छी स्थितियां भी उत्पन्न कर देगा। और बात कर ली जाए अगर अब इस क्रम में अंतिम राशि मीन के बारे में, तो मीन राशि के जातकों को मैं बता दूं आज के दिन प्रसन्नता की प्राप्ति होने वाली है। वर्तमान समय पर आपकी राशि के जो स्वामी हैं भगवान बृहस्पति, वो इसी में विचरण कर रहे हैं, तो निश्चित ही प्रयास करते रहिए, कार्य भी सफल होंगे। और अगर कोई विद्यार्थी है आपकी राशि का जातक, तो मैं बता दूं उसके लिए बहुत अच्छी स्थितियां बन रही हैं। और अगर कोई कन्या है जो अपने प्रेम का इजहार करना चाहती है तो वह कर सकती है, लेकिन मैं बता दूं कि अनुचित तौर पर नहीं, उचित होगा आपका प्रेम तो आपको जरूर मिल जाएगा। अर्थात आपके माता-पिता की सहमति आज के दिन आपको प्राप्त हो जाएगी। मैं बता दूं, जैसा कि देख पा रहा हूं, कोई भी अनर्गल कृत्य आपके जीवन को दोषमय बना देगा, लेकिन सावधानी और स्वच्छता से किया गया कार्य आपके जीवन को आज के दिन कई प्रकार की ऊंचाइयां देने वाला होगा।
बिल्कुल, तो मीन राशि वालों, जिस तरीके से आचार्य जी ने आपकी राशि का हाल बताया है, हम उम्मीद करते हैं कि आप ज़रूर उस सलाह को मानेंगे। आचार्य जी, बारह राशि का हाल तो हमने समझ लिया, अब आप बताइए कि आज के abhijeet muhurt का समय क्या है?
जी, आज के दिन abhijeet muhurt नहीं है, उसका कारण है गुलिक काल और rahu kaal का समय, जो ऐसा है कि abhijeet muhurt आज के दिन नहीं हो सकता है।
तो आचार्य जी, आज जिन लोगों का जन्मदिन है या फिर मैरिज एनिवर्सरी या फिर कोई भी खास अवसर है, उनके लिए क्या विशेष सलाह है आज के लिए?
जी, आज के दिन की विशेष सलाह यही है, आज के दिन असत्य पर सत्य की विजय है और पाप पर पुण्य की भी विजय का दिन है। तो आज के दिन मैं यही कहूंगा, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र के चरणों का स्मरण करें और भगवान राम के राम रक्षा स्तोत्र का पाठ कर लें। और अगर संभव हो तो आज के दिन किसी राम मंदिर में जाएं जहां राम लक्ष्मण जानकी और हनुमान जी एक साथ हों, वहां पर उनके चरणों का स्मरण कर कुछ वस्त्र या कुछ उपहार जो आपके मन से उत्पन्न हो भाव, उस भाव के साथ राम जी के सामने समर्पित कर दें, तो निश्चित ही आपके जीवन के सभी मार्गों में आपको विजय प्राप्त हो जाएगी।
बिल्कुल, तो चलिए आज के लिए कालचक्र में बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ, आपके दिन भर के राशियों के हाल के साथ। तब तक के लिए आप मुझे दीजिए इजाजत, अपना बेहद ख्याल रखिए और खुश रहिए। आचार्य जी, बेहद शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। राधे राधे।
राधे राधे।
नमस्कार।